किसी ने तो लालच दिया होगा ना उद्धव को, उसके बाद किसी ने लालच दिया होगा sharad pawar जी को।
sharad pawar जी का और उद्धव जी का एक डील हुआ था चुनाव से पहले, और sharad pawar जी ने उद्धव जी को ये कहा था बीजेपी अगर 130 सीटें वगैरह आ जाएगी तो आपकी जरूरत उनको नहीं रहेगी, तो हमारी सीटों पर जहां हम बीजेपी के खिलाफ लड़ रहे हैं आप हमको मदद कीजिए, आपकी सीटों पर हम आपको मदद करेंगे, इससे ये होगा कि आपका न्यूसेंस वैल्यू रहेगा। पर नंबर फंसा, नंबर फंसने के बाद वापस उन्होंने ट्रैक चालू किया, लेकिन पवार जी के पार्टी में लोग ये चाहते थे कि भाई एक स्टेबल गवर्नमेंट बने। बाद में मैं ऐसा मानता हूं कि पवार जी को ये लगा कि अगर ये गवर्नमेंट बनती है तो कंपेरेटिवली एक स्ट्रांग चीफ मिनिस्टर रहेगा, उसके ऊपर पार्टी रहेगी, तो अपना वजूद क्या है, और अगर ये कॉम्बिनेशन बन जाएगा तो Kingmaker bhi मैं हूं, सरकार भी मैं चलाऊंगा। हाँ, तो हाँ, बने तो जरूर, Kingmaker bhi वो हो और Kingbreaker bhi वही बने।
Kingmaker थे वो?
ये लोग जो छोड़कर आए उनका तो कहना ही वो था कि एनसीपी हमको स्कोप ही नहीं देती है।